हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं यहाँ पे एक Wangxian FF शेयर कर रही थी और इस पार्ट के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि हमारा जो लांसन है उसने किडनैपर को इन्फॉर्मेशन दे दी थी। तो किडनैपर का ना मतलब रिप्लाई आता है कि मुझे विश्वास नहीं हो रहा कि वो पर्सन जो है उसने धोखा दिया है, तो तुम लोग और इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करो, नहीं तो तुम्हें पता है कि मैं तुम्हारे मदर फादर के साथ क्या-क्या कर सकता हूँ, बोलता है वो किडनैपर। तो ये दोनों भाई परेशान कि अब क्या करें। और ऐसे ना मतलब कुछ दिन बीत जाते हैं, मतलब दस दिन बीत जाते हैं और ऐसे ही उनका दिन जा रहा था। तो एक दिन क्या होता है कि हमारा जो लांसन है वो ना मतलब वहीं के आ, मतलब अपने ही रूम में, विंग और उसका रूम जो है वहाँ पर जा रहा था। तो दरवाज़े के पास पहुँचते ही वो सुनता है, क्योंकि दरवाज़ा खुला हुआ था, तो वो सुनता है विंग की आवाज़ कि हाँ तुमने जो इन्फॉर्मेशन दी थी आ, वो मतलब आ, सही है, लेकिन बाकी जो है मतलब वो डील कहाँ होने वाली है तुमने अब तक नहीं बताया, तुम्हारे बॉस का नाम तक नहीं बताया, ऐसा कुछ बोल रहा था वही। तो हमारा जो लांसन है जैसे ही आता है और जैसे उसे लगता है कि काम की बात चल रही है तो वो अपना मोबाइल निकालता है और रिकॉर्डिंग ऑन कर देता है। और विहिंग बात कर रहा था उस पर्सन के साथ, तो उस पर्सन की भी आवाज़ आ रही थी दूसरी तरफ से। तो हमारा जो विहिंग है वो कह रहा था कि तुमने जो इन्फॉर्मेशन निकाल ली थी वो सही है, हमने पता करवाया है, लेकिन वो डील कहाँ होने वाली है तुमने वो तो बताया नहीं, और तुमने इतने सारे पैसे मांग मांग लिए हैं हमसे, इतने ज़्यादा पैसों की मांग कर रहे हो, तो वो पैसे हम तुम्हें दे देंगे, लेकिन तुम्हें अपना बॉस का नाम भी बताना पड़ेगा। तुमने वही चीज़ तो नहीं बताई है क्योंकि तुम्हें इन्फॉर्मेशन निकालनी है हमसे, क्योंकि पैसे लेने हैं हमसे। तुम्हें वो एक चीज़ हमें बता दो, तुम्हारे बॉस का नाम, अगर उसका नाम हमें पता लग गया ना तो हमें तुम्हारी भी, भी कोई ज़रूरत नहीं होगी और हम एक साथ ही तुम्हें सारा पैसा दे देंगे जितना भी बोलोगे तुम। तो वहाँ से दूसरा जो पर्सन है वो बोलता है कि ठीक है, मैं ना मतलब इन्फॉर्मेशन दूंगा, मतलब मेरे बॉस की जो मेरे पास सारी इन्फॉर्मेशन है, वो क्या-क्या गलत काम करते हैं, जितने भी मेरे पास सबूत हैं, मैं वो सब कुछ दूंगा आपको, और सिर्फ मुझे उसके बदले पैसे चाहिए। इतना पैसा कि मेरी जो सात पीढ़ियाँ हैं मतलब बैठ कर खाएं तो पैसा ख़त्म ही ना हो, मुझे बहुत सारा पैसा चाहिए। और मैंने आपको अगर मतलब मेरे बॉस का नाम बता दिया तो मेरे हाथ से तो गोल्डन टिकट निकल जाएगी, क्योंकि मैं, मैं वो टिकट यूज़ कर करके मतलब इन्फॉर्मेशन दे दे के आपसे पैसे लेता हूँ। तो मैंने अभी तक आपको मेरे बॉस का नाम नहीं बताया है, लेकिन आप अगर आपको जानना है तो आप लोग पैसों का इंतज़ाम कर लीजिए।
और उसके बाद मैं सारी मतलब इन्फॉर्मेशन दूँगा, सारी मतलब जो मेरे पास सबूत है वो सब दूँगा, मैं सब कुछ ही आपको दे दूँगा, बोलता है वो दूसरा पर्सन मतलब मिस्टर डैनियल, मिस्टर डी बोलता है ऐसा। तो हमारा विंग कहता है कि ओके डील सही है, मतलब जितना पैसा मांगोगे उतना दूँगा, लेकिन मुझे बस उस पर्सन का नाम बता दो, क्योंकि मैं उस पर्सन को ऐसी सज़ा दूँगा, ऐसी मौत दूँगा कि किसी ने किसी को ना दी होगी, बोलता है। तो मिस्टर डैनियल ओके कहते हैं। उसके बाद ना हमारा जो लैंसा ने ये सब सुन रहा था, उसने रिकॉर्डिंग मतलब बंद कर दी थी, विंग ने बात करना भी बंद कर दिया था, मतलब बात हो गई थी उसकी ख़त्म। और हमारा जो लैंसन है वो ना मतलब किडनैपर को मैसेज कर कर कह देता है कि मुझे सबूत मिल गया है और मिस्टर डैनियल ही है इस सब के पीछे, और मतलब तुमने हमें बताया था कि मिस्टर डैनियल नाम का कोई व्यक्ति है जो मतलब तुम्हें धोखा दे रहा है, लेकिन तुम्हें इस बात पर भरोसा नहीं है कि मिस्टर डैनियल ही है जो तुम्हें धोखा दे रहा है, इसलिए तुमने हमसे कहा था कि और इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करो, तो हमने कर लिया है, मैं वो इन्फॉर्मेशन तुम्हें भेज दूँगा, लेकिन तुम भी मतलब मेरे मम्मी पापा को छोड़ने का डिसाइड कर लो, मतलब जल्द से जल्द मेरे मम्मी पापा मेरे पास चाहिए, ऐसा लैंसन मैसेज कर देता है। तो उधर से जो किडनैपर है वो बोलता है कि पहले सबूत दो, और तुम्हारे मॉम डैड की जान तो मेरे हाथों में है ना, अगर तुमने ज़्यादा नखरे किए ना तो उनकी जान तो गई, बोलता है वो किडनैपर मतलब मैसेज में। तो हमारा लैंसन ना घबरा जाता है कि सच में यार मम्मी पापा की जान तो उसके हाथ में है, तो मुझे भेज ही देना चाहिए। तो वो इन्फॉर्मेशन, वो रिकॉर्डिंग वो भेज देता है। और इधर मतलब जो किडनैपर है, मतलब हमारे जो वैन रूहान है, वो सुनता है और उससे यकीन हो जाता है कि मिस्टर डैनियल ही है उसका धोखेबाज इंसान, मतलब जिसने उसे धोखा दे रहा है, उसे पक्का यकीन हो जाता है कि वही है, क्योंकि वो मिस्टर डैनियल की आवाज़ मतलब पहचानता था, उसे भूल ही नहीं सकता था, क्योंकि इतने साल उसके साथ उसने काम किया है तो भूल ही नहीं सकता था। और उसे रीज़न भी पता लग गया था कि मिस्टर डैनियल कैसे मतलब क्यों धोखा दे रहा है, और विहिंग को या फिर जंगचन को अभी तक उसका आइडेंटिटी रिवील नहीं हुआ है, क्योंकि मतलब मिस्टर डैनियल जो है वो और पैसा मांग रहा है, इसी वजह से उसे पता लग गया था, तो वो थोड़ा रिलैक्स हुआ था, लेकिन वो मिस्टर डैनियल को तो छोड़ने वाला है नहीं।
तो वैन रूहान जो है ना, वो ना मिस्टर डैनियल को अपने पास बुलाता है और वैन रूहान कहता है कि तुम मुझे धोखा दे रहे हो पैसों के लिए, हाँ मेरे साथ चीटिंग कर रहे हो और उन माफिया किंग के साथ मिल गए हो, तुम्हें पता नहीं है क्या मुझे माफिया किंग बनना है, मुझे मतलब सारी प्रॉपर्टी चाहिए उनकी माफियास की, और तुम मुझे धोखा दे रहे हो। तो मिस्टर डैनियल जो है वो बोलता है कि नहीं नहीं बॉस, मैंने आपको कोई धोखा नहीं दिया, मैंने कुछ नहीं किया, आपको मतलब ऐसा क्यों लग रहा है। तो वैन रूहान जो है वो ना रिकॉर्डिंग ऑन कर देता है, मतलब विहिंग का और उसका मतलब मिस्टर डैनियल का। तो हमारा जो वैन रूहान है वो बोलता है कि क्या आप क्या बोलना चाहते हो कि ये तुम्हारी आवाज़ नहीं है, तुमने इन्फॉर्मेशन नहीं लीक की तो कौन कर रहा है मुझसे इतना बड़ा झूठ, इतने साल मेरे साथ काम कर कर। और वहाँ पर ना मतलब वैन चाओ और बाकी सब लोग भी थे, मतलब वैन रूहान के जो आदमी थे। तो जो डैनियल है, मिस्टर डी है, वो बोल रहा था कि मैंने कोई धोखा नहीं दिया बॉस, ये कोई गलत फहमी है, मैंने कोई इन्फॉर्मेशन लीक नहीं की, ये सब झूठ है। ऐसा वो जो वैन रूहान है वो वैन चाओ को कहता है कि तुम मिस्टर डैनियल का, मिस्टर डी का मोबाइल लेकर आओ। तो हमारा जो वैन चाओ है वो लेकर जाता है। तो वहाँ पर ना वो मैसेज मतलब ओपन करता है, तो वहाँ पर विंग के पास मैसेज गए हुए थे, वो सब मिस्टर डैनियल को वो खुद दिखाता है वैन रूहान, और कहता है कि ये सब देखने के बाद भी मैं तुम्हें विश्वास करूँ तुम पर, ना ना ना, मैं इतना भी अच्छा आदमी नहीं हूँ, मुझे अब तक तुम जान नहीं पाए शायद, बोलता है। और वैन रूहान ना मतलब मिस्टर डैनियल को गोली मार देता है, मतलब तीन गोली मारी थी उसने। उसके बाद ना मिस्टर डैनियल वहाँ पर लुढ़क गए थे, मतलब डेथ हो गई थी उनकी, तो वो डेथ हो गई थी। उसके बाद ना वहाँ से ना वैनचाओ को कहा जाता है, मतलब कहता है वैन रूहान की इसकी बॉडी को मतलब आ, मतलब आ, ले जाओ और मतलब आ, किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि मिस्टर डैनियल की मौत हो चुकी है, ऐसा वैसा बोलता है। तो वैन चाओ हाँ बोलता है। उसके बाद ना मिस्टर डैनियल की बॉडी लेकर चला जाता है वहाँ से। और हमारे जो मतलब दूसरी तरफ हमारे लाजन विहिंग ये सब जो थे, इनकी लाइफ मतलब जैसे चलनी थी वैसे चल रही थी, लेकिन सिचैन मतलब लैंसैन और सिंचैन को, इन तीनों भाई को टेंशन थी कि हमारे मम्मी पापा को कब तक किडनैपर मतलब अपने पास रखेगा, कब हमें देगा। तो ऐसा ही दिन बीत रहा था। और उसके बाद ना जो किडनैपर है वो ना बोलता है कि मतलब तुम तुम्हारे मम्मी पापा को आओ और ले जाओ, बोलता है। तो लैंसन और सिचैन ना वहाँ पर पहुँचते हैं, मतलब पहुँचते हैं तो एक जगह पर पहुँचते हैं वो दोनों। तो पहुँचते ही ना वहाँ पर ना वह रूहान आ जाता है और वो कहता है कि तुम लोग अपने हस्बैंड को बुलाओ, मतलब जो माफिया किंग है तुम्हारे हस्बैंड उनको बुलाओ, बोलता है वह रूहान। तो लैंसन और सिचैन कहते हैं कि क्यों बुलाएं, नहीं बुलाएंगे, तुम्हें तुमने तो कहा था कि हमारे मम्मी पापा को हमें लौटाओगे, तो हमारे मम्मी पापा को लौटाओ बोलते हैं। तो ना वह रूहान जो है ना वो अपने आदमियों को बोलता है और मतलब सिचैन और लैंसन को पिटवाने लगता है और वो जो आदमी है ना इन दोनों को मार रहे थे, मारते हैं और वो दोनों भी फाइट बैक कर रहे थे। ऐसे उनके बीच में लड़ाई होती है। उसके बाद ना एक वीडियो जो है मतलब हमारे विहिंग के पास और जियांगचेन के पास आता है, जहाँ पर ना हमारे जो सिचैन है और लैंसन को बहुत मारा गया था और मतलब आ, उनको एक जगह पर रखा गया था और वहाँ पर एक आदमी था जो मास्क लगाए हुए था और वो जो आदमी है वो ना कहता है कि तुम अगर अपने हस्बैंड को बचाना चाहते हो दोनों माफियाज, तो यहाँ पर बिना हथियार बिना बिना अपने आदमी के आ जाओ चुपचाप, बोलता है। और वो ना इन्फॉर्मेशन भेजता है वहाँ पर, मतलब कहाँ आना है कर कर। तो ये दोनों जो माफियाज हैं वहाँ पर चले जाते हैं। तो उनके जो हस्बैंड है वो बंधे हुए थे और यहाँ पर हमारे जियांगचेन और मतलब वहीं है पहुँच जाते हैं। तो आगे क्या होगा, क्या होगा, ये लोग बच पाएंगे कि क्या होगा आगे। और आपको ये एफ पसंद आ रहा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और हम कल सुनेंगे कि आगे स्टोरी में क्या होता है। और हाँ, आप लोग कमेंट में बता देना कि आपको ये एफ पसंद आ रहा है कि नहीं।